हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। pakistan vs New Zealand के बीच में शानदार टेस्ट सीरीज चल रही है। पहला टेस्ट ड्रॉ रहा 2022 में तो पाकिस्तान की हार ही रही घर पे, वो एक भी मुकाबला नहीं जीत पाई। यहाँ पर सेकंड टेस्ट में क्या पाकिस्तान जीत पाएगी, क्या उनकी playing 11 में बदलाव होगा या फिर उसी सेम टीम के साथ वो आने वाले हैं, उसी टीम पर वो अपना बिलीव दिखाएंगे और न्यूजीलैंड की टीम में क्या बदलाव होगा, मुकाबला हो कहाँ रहा है और आप देख कहाँ सकते हो। डिटेल्स के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि मुकाबला हो कहाँ रहा है। national stadium जो कि है कराची में, और वहाँ की अगर बात की जाए तो वहाँ की फ्लैट पिच होती है और बैट्समैन के लिए पूरी मदद होती है। जो भी टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करने आएगी उसको उतनी मदद नहीं मिलेगी जो टीम सेकंड इनिंग में बल्लेबाजी करने आएगी। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा यहाँ की जो पिच है वो और बेहतर होती जाएगी और बॉलर्स के लिए ये पिच तो कुछ और ही है, बैट्समैन के लिए ये पिच बहुत अच्छी होने वाला है। जो आपको रिकॉर्ड बताएंगे और जो इनके शाहिद अफरीदी है उन्होंने बताया है कि यहाँ की जो पिच है वो बाउंसी पिच बनाने की कोशिश की गई है, जहाँ पर बॉलर्स और बैटर्स को सिमिलर मदद मिलेगी और वन साइडेडली गेम आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे जो टोटल मैचेस हुए हैं वो 47 हुए, जहाँ पे पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम 7 मुकाबले और पहले गेंदबाजी करने वाली टीम 19 मुकाबले जीती है। रिसेंट मुकाबला यहाँ पर ड्रॉ हुआ था और यहाँ पर अगर फर्स्ट इनिंग का एवरेज बात माने तो 307 यहाँ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है, सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 336 है, थर्ड इनिंग का एवरेज स्कोर 261 है, फोर्थ इनिंग का एवरेज स्कोर 155 है। यानी कि फोर्थ इनिंग में इतना ज़्यादा हाई स्कोर नहीं बनता, बट अगर आप पहली दो इनिंगों में कुछ नहीं कर पाए ना तो लास्ट में कुछ होगा ही नहीं। अब बात करते हैं कि playing 11 क्या होने वाली है दोनों ही टीमों की। करें हम पाकिस्तान की तो उसमें जो ओपनिंग है इमाम उल हक जो कि आपको नजर आएंगे अब्दुल्ला शफीक के, उसके बाद शान मसूद, बाबर आजम, then आपको सरफराज अहमद, then Saud Shakeel, Salman Ali Agha को किस बेस पे बाहर करेंगे, पिछले मैच में शतक लगा के आए, बेशक से इनकी playing 11 में जगह नहीं बनती, खिला रहे हो तो इनको ऊपर खिलाओ 3 नंबर 4 नंबर पे, बट इनको आप 7वें नंबर पे खिला रहे हो। इसके बाद आपको शायद नुमान अली देखने को मिलेंगे और अब आगे कंफ्यूजन बनती है कि क्या मोहम्मद वसीम जूनियर को कैरी फॉरवर्ड करेंगे, क्योंकि पिछले मैचों से उसका कोई रिजल्ट आया नहीं है। हसन अली मेरे हिसाब से यहाँ खेलते हुए आपको नजर आ सकते हैं। इसके अलावा आपको अबरार अहमद तो कंफर्म खेलते हुए नजर आएंगे। Then Mir Hamza भी अपने पहले मुकाबले में कुछ नहीं कर पाए, बट पहला मुकाबले में आप किसी की कैपेबिलिटी को नहीं जान सकते, तो उनको शायद दूसरा चांस दे सकते हैं, या फिर नसीम शाह अगर फिट हुए तो नसीम शाह आपको यहाँ खेलते हुए दिख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि न्यूजीलैंड का क्या स्क्वाड होने वाला है, तो उनके जो ओपनर आपको पता ही है कि टॉम लैथम और डेवॉन कॉनवे होंगे, फिर केन विलियमसन आएंगे, हेनरी निकोलस, then आएंगे आपके टॉम ब्लंडल, फिर डैरिल मिशेल, then आपके माइकल ब्रेसवेल काफ़ी अच्छी स्पिन की थी, और एजाज पटेल, टिम साउथी कैप्टन इनके, ईश सोढी और नील वैगनार। तो ये इनकी playing 11 होने वाली है न्यूजीलैंड की। और यहाँ पर जो है मेरे हिसाब से इस मैच का रिजल्ट आना चाहिए, चाहे पाकिस्तान जीते या फिर न्यूजीलैंड जीते। तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है टेस्ट में, अगर ड्रॉ हो तो अच्छा, एकदम अच्छा कॉन्टेस्ट होना चाहिए, ड्रॉ एक अच्छा रिजल्ट नहीं माना जाता टेस्ट में। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि इस मैच में जो हाई स्कोरर होने वाले हैं वो आपको टॉम लैथम हाई स्कोर करते हुए देखने वाले हैं न्यूजीलैंड की तरफ से। और मैं बात करूँ पाकिस्तान की तरफ से तो बाबर आजम आपको हाई स्कोर करते हुए दिख सकते हैं, जो कि उनके सुपरस्टार हैं और वर्ल्ड के हैं। और अब हम बात करते हैं कि हाईएस्ट विकेट अगर पाकिस्तान की तरफ से अबरार अहमद होंगे, और अगर अगर अली खेलते हैं तो हसन अली भी हो सकते हैं। अगर हम न्यूजीलैंड की बात करूं तो उनके जो स्पिनर्स माइकल ब्रेसवेल या फिर जो एजाज पटेल है, उसमें से आपको कोई हाई स्कोरर दिख सकता है। अब हम बात करते हैं कि कौन इस मुकाबले को जीतने का हकदार है। मेरे हिसाब से 22 तो अच्छा नहीं गया, बट यहाँ पे अगर पाकिस्तान अपने हिसाब से पिच बनाता है तो शायद वो इस मुकाबले को जीत सकते हैं, अगर वो अपनी ब्रेव थिंकिंग के साथ है। बट अगर वही कवर्ड अपने अप्रोच के साथ आए तो आपको न्यूजीलैंड ये मैच में आगे बढ़ती हुई दिख सकती है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अमेजिंग कॉन्टेंट के साथ।